Hello guys, welcome back to my YouTube channel. हम आपको आज इस ट्यूटोरियल में ITI electrician में पूछे जाने वाले एमसीक्यू क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि आपके सीबीटी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट रहेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, क्वेश्चन नंबर 278, converter का क्या नाम है। इसमें डियर एक आपको सर्किट देखने को मिल रहा होगा। एक तरफ से आपको थ्री फेस एसी सप्लाई दी जा रही है और दूसरी तरफ आपको वोल्टेज डीसी में मिल रहा है। तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि इस converter का क्या नाम है। नीचे आपको डियर चार ऑप्शन दिए गए हैं और इन ऑप्शन में एक आपको सही ऑप्शन बताना है। तो इसके अगर सही ऑप्शन की अगर डियर हम लोग बात करें, ऑप्शन नंबर इसका है silicon control rectifier, option number इसका डी सही है। अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप इसको कर लीजिए। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ उन्यासी, converter का क्या नाम है। इसमें भी डियर एक आपको आकृति देखने को मिल रही होगी और इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि ये किस प्रकार का converter है। नीचे चार प्रकार के ऑप्शन दिए गए हैं। तो ऑप्शन नंबर ये है रोटरी converter. ठीक है डियर, ये आपको घूमता हुआ देखने को मिलेगा, तो जिससे आपको पता चल जाएगा ये क्या है, रोटेटिंग converter. जो आपका आगे वाला क्वेश्चन था इसमें आपका क्या है, इसमें भी कोई भी चीज़ घूमने वाली नहीं है। ठीक है, तो आप नीचे वाले इस वाले ऑप्शन आकृति को देख के ज़रूर सेलेक्ट कर पाते कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही है। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ अस्सी, synchronous motor operation के लिए डीसी आपूर्ति क्यों आवश्यक है। जब हम लोग synchronous motor को क्या करते हैं, चलाते हैं, तो वहाँ पे क्या ज़रूरत पड़ती है, डीसी सप्लाई की ज़रूरत पड़ती है। नीचे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं डियर, इसमें से एक आपको सही ऑप्शन बताना है। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, मोटर को तुल्यकालिक गति से चलाएं। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यासी, जो इन्वर्टर और converter दोनों के रूप में कार्य करता है उसको क्या कहते हैं। इसमें डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको सेलेक्ट करना है। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, तुल्यकालिक converter या synchronous converter. Next question number दो सौ बयासी, इन्वर्टर का कार्य क्या है। इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए होंगे और इसमें से सही ऑप्शन आपको बताना है। सभी के घर में इन्वर्टर लगा होता है और आपको उसका काम भी पता होगा। तो जो इन्वर्टर होता है उसका काम होता है कन्वर्ट डीसी टू एसी।
ऑप्शन नंबर इसका बी सही है। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरासी, कौन सा परिवर्तक उपकरण ओवरलोड किया जा सकता है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको बताना है। तो इसके सही ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, ऑप्शन नंबर इसका ए सही है, रेक्टिफायर यूनिट, डिष्टकारी यूनिट। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ चौरासी, synchronous motor को चलाने के लिए उत्तेजक क्यों आवश्यक है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से सही ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर इसका डी, मोटर को तुल्यकालिक गति से चलाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो सौ पिचासी, किस एप्लीकेशन को केवल डीसी की आवश्यकता होती है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको सेलेक्ट करना है। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, विद्युत लेपन, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ छियासी, डिष्टकारी डायोड में एलईडी को कन्वर्ट के रूप में क्यों टाला जाता है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें सही ऑप्शन इसमें आपको बताना है। ठीक है डियर, जो इसमें टाले का मतलब होता है अवॉइडेड, तो आपको इसमें सही ऑप्शन इसमें आपको सेलेक्ट करना है। इसका सही ऑप्शन है option number B, very low power device, बहुत कम शक्ति युक्ति। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ सत्तासी, synchronous motor का मुख्य अनुप्रयोग कौन सा है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसका आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि बात करें लिफ्ट में हम लोग synchronous motor का प्रयोग नहीं करते हैं। जो आपकी कागज़ मिल होती है, रोलिंग मिल होती है, वहाँ पे भी इसका प्रयोग नहीं करते हैं। एसी टू डीसी कन्वर्ट के रूप में भी नहीं करते हैं। जो आपका पावर फैक्टर करेक्शन डिवाइस होता है वहाँ पे इसका प्रयोग किया जाता है synchronous motor का। नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ अट्ठासी, motor generator set का क्या लाभ है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको सेलेक्ट करना है। तो इसका सही ऑप्शन है option number D, DC output को आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो सौ नवासी, रोटरी कन्वर्टर के भाग एक्स का क्या कार्य है? इसमें डियर एक आपको आकृति देखने को मिल रही होगी और जहाँ पे ये एक्स का चिन्ह है वहाँ आपसे पूछा जा रहा है इसका क्या कार्य है। नीचे आपको उसी से रिलेटेड चार ऑप्शन दिए गए हैं और एक आपको राइट आंसर सेलेक्ट करना है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए सही है, convert AC to DC, AC को डीसी में परिवर्तित करता है। ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो सौ नब्बे, तुल्यकाली मोटर में सॉरी शुरू से शुरू में एक तुल्यकाली मोटर में डैम्पिंग वाइंडिंग का क्या उद्देश्य है? इसमें पूछा जा रहा है जो आपकी synchronous motor होती है या तुल्यकाली मोटर होती है उसमें डैम्पिंग वाइंडिंग का क्या उद्देश्य है। इसमें डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और एक सही ऑप्शन इसमें आपको सेलेक्ट करना है, जिसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, एक नियत गति बनाए रखने के लिए एक उच्च चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण करें। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ इक्यानवे, synchronous motor सिंक्रोनस गति से क्यों नहीं चलती? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से आपको एक सही ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। अगर इसका ऑप्शन, इसका आपको ऑप्शन पता हो या आंसर पता हो तो आप इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। ठीक है डियर, नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ बानवे, synchronous motor को सिंक्रोनस कंडेंसर के रूप में कैसे उपयोग किया जाता है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको सेलेक्ट करना है। तो इसके सही ऑप्शन की अगर डियर हम लोग बात करें, ऑप्शन नंबर इसका बी सही है, रोटर उत्तेजन में बदलाव करके। ठीक है डियर, रोटर उत्तेजन में बदलाव करके हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंक्रोनस कंडेंसर के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। और ये बदलाव आपके तीन प्रकार के होते हैं, एक आपका नॉर्मल होता है, एक आपका अंडर होता है, एक आपका ओवर उत्तेजन होता है। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ तिरानवे, तुल्यकाली मोटर में डैम्पिंग वाइंडिंग का क्या कार्य है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको सेलेक्ट करना है। तो इसके सही ऑप्शन की अगर डियर हम लोग बात करें, ऑप्शन नंबर इसका। नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ बानवे, कौन सा कन्वर्टर में उच्च दक्षता होती है? इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपसे पूछा गया है कि ऐसा कौन सा कन्वर्टर है जिसकी जो दक्षता होती है वो क्या होती है, उच्च होती है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए सही है, silicon control, S C R. S C R जो आपका कन्वर्टर होता है इसकी इफिशियंसी क्या होती है, अच्छी होती है, हाई होती है।
नेक्स्ट आगे देखते हैं डियर क्वेश्चन नंबर दो सौ पंचानवे, कैसे तुल्यकाली मोटर पावर फैक्टर सुधारक के रूप में काम करता है। इसमें भी डियर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही ऑप्शन इसमें आपको बताना है। ये आ, ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन सेम दो सौ बानवे वाले के तरीके हैं, तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, फील्ड उत्तेजन में बदलाव करके हम लोग क्या कर सकते हैं, पावर फैक्टर सुधारक के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। ये जो अभी हमने जितने भी आपको क्वेश्चन कराए हैं ये क्वेश्चन आपके synchronous motor और MG सेट के हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड को ज़रूर शेयर किया करें वीडियो।